जए जवान जए किसान जए वल्राव नमस्कार किसान भाईयों बहुत बहुत स्वागत है आपका इंद्वर्मंडी यूट्यूब चैनल पर में भरत रोज की तर आपको दिखाने वाला हूं इंद्वर्मंडी में भाव आज दिनांग के बता दा दो तारीकिती है दो मान के चलो आप अच्छा एक बहुत बड़े चीच के औरी मालू में अभी आप खुछ समझे उस चीच को अभी आवके कल कम थी आपने भाव देखा कल थोड़ा सा उपर चड़ा मैं यही समझाने का प्रियास कर रहा हूं किसान भाई आपको क्या आवके आपके कंट्रोल मे आप जिस आप जिस माल बेचेंगे फोड़ा फोड़ा करके वेचेंगे अगल से मेरा तो यह बोलना आपके पिस का कर दो के लोट ले जाओ चार पांच शे लोग मिला करके लोट ले जाओ तो उससे क्या होगा देखे मैं फिर रिपीट कर रहा हूं कल आवके कम थी भाव एकदम से पहले स्टार्डिंग के फेज में भी चड़ा एकाद रुपया और जब दूसरा टन हुआ उसका विखने का तो कम से में इतने दिन से आपको वही समझा रहा हूं कि प्याज ज्यादा मात्रा में नहीं है साओत का मेरे पास खबरे आ चुकी है कि साओत का प्याज खराब हुआ है और वह अभी गीला माल है तो उसका निकाल रहे हैं दूसरी चीछ वह लोडिंग वाला माल है नहीं जो साओत व कोई चिंता वाली बात मी जितने भी आ लोग आपको गवरा रहे हैं मत गवरा हो जो बोल रहे हैं 20 रुपे हो जाएगा 25 हो जाएगा सब पागल बना रहे में इत्ता बता दू लूंको नहीं होने वाला इत्ता नीचे तो किसी किमत पर जाने वाला भी तक प्याज और दूस अब अनुमान लगा सट्टे का माल जाएदा नहीं है तो मेरा आप से यही बोलना है थोड़ा थोड़ा मस्ती के साथ माल बेचो कोई टेंशन नहीं है और आज के आवक के बात करें 25-28 अजार बाकी लसुन के तो शुटी आप सभी को पता ही है बस सोचो समझो चीजों को औ और भाव लो जल्द बाजी मत मचाना इसलिए बीच में अभी मैंने वीडियो पनाना चालू कर दे किस पे कितना माल बचा हुआ बस इस चीज का विशेश रुप से ध्यान रखो मस्ती के साथ माल बेचना कोई चिंता करने की जुरूत नहीं है कि इतना माल है नहीं बढ़ि किस के आस-पास पच्छी से थीज माल लो वली अपनों योट्यूब कर लो है माल अरे विल्कुल हो तो प्याज लाए कितने कट्र लाए चोसट टोटल घर पर कितना है तो एक साथ ही लेके आ गए तो चोसट ही एक साथ लिया है चलो यह तो आपकी मर्जी पर चोसट को भी आपको दो फेस में लाना था चलो ठीक है कोई बात में